हरे घास के मैदान में भेड़ों का एक झुंड घास चर रहा था। एक छोटा मेमना भी वहाँ घास चर रहा था। शाम ढलने लगी तो भेड़ें वापस लौटने लगी, लेकिन छोटा मेमना लालच के कारण वहीं रुक गया। उसने सोचा कि अब मैं इतना बड़ा हो गया हूँ कि अकेले घर जा सकता हूँ। सारी भेड़ें लौट गई, पर अकेला मेमना वहीं मज़े से घास चरता रहा। तभी वहाँ से एक भेड़िया गुजरा और उसकी नज़र मेमने पर पड़ गई। लालच के कारण उसके मन में पानी आ गया और वह तेज़ी से चलकर मेमने के पास पहुँच गया। जब मेमने ने भेड़िए को अपने पास देखा तो डर गया। उसने भेड़ों के साथ वापस न लौटने की गलती का एहसास हुआ और वह किसी तरह भेड़िए के चंगुल से बाहर निकलने का उपाय सोचने लगा। तभी भेड़िया अपने मुँह पर जीभ फिराते हुए बोला, आज मैं तुम्हें खाकर दावत करूँगा। मेमना बहुत ही नम्रता से बोला, भेड़िए जी, मुझे इस बात की खुशी है कि मैं आपकी भूख मिटाऊँगा, लेकिन मैंने अभी अभी ढेर सारी घास खाई है, मेरे पेट में घास भरी हुई है, हो सकता है आपको उसका स्वाद अच्छा ना लगे। ऐसा करता हूँ, मैं थोड़ा नाच लेता हूँ, इससे मेरी घास भी पच जाएगी, फिर आप मुझे खा लेना। भेड़िए को मेमने की बात जम गई और मेमना नाचने लगा। भेड़िया चुपचाप खड़ा उसका नाच देखने लगा। तब मेमने ने कहा, बिना संगीत के नाचने में मज़ा नहीं आ रहा है, क्यों ना मेरे गले में बंधी घंटी आप उतार लें और बजाएँ। घंटी की सुरीली धुन पर नाचने में बड़ा मज़ा आएगा। मेमने की बात सुनकर भेड़िए ने उसके गले से घंटी उतार ली और बजाने लगा। मेमना मज़े से नाचने लगा। घंटी की आवाज़ जंगल में गूंजने लगी। आवाज़ जब मेमने के मालिक तक पहुँची तो उसने जंगली कुत्ते मेमने को खोजने के लिए छोड़ दिए और खुद भी उनके पीछे पीछे चल पड़ा। घंटी की आवाज़ का पीछे करते करते जंगली कुत्ते कुछ ही देर में भेड़िए और मेमने के पास पहुँच गए। भेड़िए ने जब जंगली कुत्तों को देखा तो डर कर भाग गया। मेमना अपने मालिक के पास लौट गया। सूझबूझ से उसने अपनी जान बचा ली। तो प्यारे बच्चों, इस बात से क्या शिक्षा मिलती है कि समस्या चाहे जितनी भी बड़ी क्यों ना हो, हमें घबराना नहीं चाहिए, सूझबूझ से काम लेना चाहिए। सूझबूझ से हम किसी भी समस्या से सामना कर सकते हैं।